नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे तंबाकू की खेती के बारे में। आपने कभी सोचा है, छोटी सी सिगरेट होती है, थोड़ी सी तंबाकू उसके अंदर डाली होती है और उसका रेट बहुत ज़्यादा होता है। मुझे नहीं लगता कि कोई सिगरेट ऐसी होगी जो दस रुपए से कम आती होगी, क्योंकि मैंने सुना है कि डेढ़ सौ रुपये की भी सिगरेट आती है, सौ की भी आती है, पचास की भी आती है, सत्रह अठारह रुपये की भी आती है, दस रुपये की भी आती है, लेकिन दस से कम आती है ऐसा मैंने नहीं सुना। तो आपको आज हम बताएंगे कि आखिर ये तंबाकू उगाया कैसे जाता है, क्या आप उगा सकते हैं और इसकी खेती कैसे की जाती है। तो दोस्तों, आपको बता दें, सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन सी ऋतु में यानी कौन से मौसम में तंबाकू की खेती की जा सकती है। फिर हम बात करेंगे इसे उगाने के तरीके के बारे में। फिर हम बात करेंगे उस विशेष बात के बारे में जिसका ध्यान रखना होता है तंबाकू की खेती करने वाले किसानों को। फिर हम बात करेंगे हार्वेस्टिंग कब की जा सकती है और कैसे की जा सकती है। फिर हम बात करेंगे कमाई और खर्चे के बारे में। और उसके बाद अंत में आपके लिए एक छोटा सा सवाल होगा। वो सवाल क्या होगा वो वीडियो के अंत में पता चलेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करें जिसके अंदर आपको मिलने वाला है तंबाकू की खेती के बारे में संपूर्ण ज्ञान। तो आप सबसे पहले चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और शुरू करते हैं तंबाकू की खेती के बारे में संपूर्ण ज्ञान वाली ये वीडियो। तो दोस्तों, बात करते हैं इसे उगाने के मौसम के बारे में। तो जैसे ही ठंड की शुरुआत हो जाती है, अक्टूबर और नवंबर के महीने में तंबाकू की खेती की जा सकती है। कुछ इलाकों में अक्टूबर में शुरू हो जाती है और कुछ इलाकों में नवंबर के अंदर ही इसकी बुआई शुरू होती है। तो इसकी खेती की शुरुआत अक्टूबर नवंबर में होती है और कटाई छंटाई फरवरी के बाद होती है। तो दोस्तों, बात करते हैं इसे उगाने के तरीके के बारे में। इसे उगाने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले आपको बीज लेने हैं, बीजों को आपको लगा देना है, कहीं एक स्थान पर इकट्ठे ही लगा दीजिएगा, जितने पौधे आपको चाहिए उतने बीज, ताकि आप पहले एक पौधा तैयार कर सकें। जब पौधा तैयार हो जाए, दो तीन पत्ती पर पौधा आ जाए, तब उसको वहां से उठाना है और उसको खेत में आपको लगाना है। यानी कि ये ऐसा प्लांट है जैसे इसको पहले लगाना होता है, जब पौधा लग जाएगा, दो तीन पत्ते निकल जाएंगे, तब उसे फिर आगे रोपना है। आपको क्या करना है, खेत में रोपते वक्त ध्यान रखना है इस बात का कि पौधे से पौधे की दूरी जो है वो ढाई फीट होनी चाहिए। इसका ये कारण होता है कि ये पौधे जो हैं ये बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं और बढ़ते हैं तो ये साढ़े तीन चार फीट की हाइट ले लेते हैं, तो और फैलते भी काफ़ी हैं, तो इनके बीच में गैप होना चाहिए। तो ढाई फीट का गैप तो कम से कम होना ही चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों उन विशेष बातों का जिनका ध्यान आपको रखना है। तो वो विशेष बातें ये है कि एक तो तंबाकू के खेत में पानी रुकने नहीं देना और एक खेत को एकदम से सूखने नहीं देना।
ये पूरा ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, जब एक पौधा लग गया तो आपको अलग-अलग तरीके की खेती होती है। कुछ एरिया में लोग क्या करते हैं कि जैसे बस लगा दिए और पौधे बड़े हो गए, उसकी तंबाकू को बेच लिया, उनको रेट वेट नहीं मिलता, उत्पादन ले लेते हैं वो। लेकिन आज के ज़माने में जैसे बहुत प्रकार की अलग-अलग सिगरेट आ रही हैं, बहुत प्रकार की जो महंगे महंगे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं जिनके अंदर तंबाकू यूज़ होता है, तो उसके लिए लोग क्या करते हैं, पौधे को आठ पत्ती, नौ पत्ती, दस पत्ती, बारह पत्ती इस तरह से तैयार करते हैं। अब ये तैयार कैसे किया जाता है, जैसे एक पौधा लग गया, उसके अंदर जो है बारह पत्ती निकल गई। अब पौधे के अंदर तो चालीस, पचास, साठ पत्ती निकलेगी, लेकिन आपको क्या करना है, विशेष बारह पत्ती ही उस पौधे के अंदर रखनी है, बाकी पत्तियों को समय-समय पर तोड़ते रहना है। ऊपर जो होता है डंठल उसको भी तोड़ देना है, ताकि पौधा जो है उसके ऊपर जो अच्छी मात्रा में निकोटीन युक्त, जिनके अंदर खूब निकोटीन है, खूब नशा है, वो वाली बारह पत्तियां ही रखनी है। तो एक्स्ट्रा की जो पत्तियां हैं उनको निकाल दीजिएगा, तो पौधा जितना जमीन से खींचेगा तो वो उन्हीं बारह पत्तियों को मिलेगा, उन बारह पत्तियों को मिलेगा तो उसके अंदर निकोटीन ज्यादा होगा, उससे आपको रेट ज्यादा मिलेगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि समय समय पर बाकी की पत्तियां हटाते जाइए, एक पौधे पर केवल मात्र बारह पत्तियां रखें। और इसी के अंदर एक बात का और ध्यान रखें, इसकी पत्ती जो होती है उनके ऊपर बबल से बन जाते हैं, और जितने ज़्यादा बबल होते हैं उतना ही ज़्यादा उसमें माना जाता है कि वो एक नंबर क्वालिटी है, क्वालिटी वाला पौधा है, अच्छा पौधा है। अब बात करते हैं दोस्तों हार्वेस्टिंग कब और कैसे करें। तो आपको बता दूं, फरवरी के महीने में इसको हार्वेस्ट कर लिया जाता है, फरवरी के एंड में या फिर मार्च की शुरुआत में। इसके बाद क्या होता है दोस्तों, इसे सुखाया जाता है। आज के वक्त में दो प्रकार के लोग हैं, कुछ लोग सुखाने का ही काम करते हैं और कुछ लोग बुआई का ही काम करते हैं। कुछ लोग जो हैं अच्छा मुनाफा लेने के लिए बुआई का काम और सुखाने का काम पूरा खुद ही करते हैं, और उसके बाद में लगभग एक स्टेज का माल जब तैयार हो जाता है तब उसे फैक्ट्री में भेजते हैं। तो इसका क्या रहता है कि आपको सबसे पहले आपने इसको जड़ से काट लिया, उसके बाद में आपको इसे सुखा लेना है। कुछ लोग जैसे बिहार के जो मुजफ्फरनगर में होती है तो वहाँ पे उल्टा लटकाया जाता है इसको, जैसे एक छत है, छत के नीचे जो है तार बांधे और तारों से इसके पौधों को बांधकर उल्टा लटका देते हैं, वो सूखते रहते हैं। कई एरिया में ज़मीन पर भी सुखाया जाता है इसको, तो वो अलग-अलग वैरायटी के हिसाब से होता है। इसको आपको कुल मिलाकर बात यह है कि सुखा लेना है, सुखाने के बाद इसकी गांठें बनानी है। इसकी गांठें बनाने के बाद इसको आपको गांठों के ऊपर दबाव बना रहे, इसलिए इनको मतलब इनकी ढेरी बना के रख देनी है गांठों की, और उसके बाद वो जो है वो मार्केट में बिकेगा। ये कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग केवल सुखाने का काम करते हैं, तो वो कच्ची मतलब जो बिल्कुल रो प्रोडक्ट होता है वो भी खरीद लेते हैं। और कई फैक्ट्रियां जो हैं वो पूरा सूखा हुआ माल लेती हैं, और कई ऐसा है फैक्ट्रियां जो हैं वो सूखे हुए माल को भी कटाई हो जाती है तब उसकी, तब लेती हैं। तो ये अलग-अलग प्रोसेस है इसका। मेन बात यह है कि अगर तीन महीने में या चार महीने में इसकी तंबाकू की फसल चार महीने बाद जब आप काट के बाहर निकाल लेते हैं तब भी उसका उतना ही ध्यान रखना होता है और वैसे ही उसको सुखाना और पूरी प्रोसेसिंग करनी होती है। तो दोस्तों बात करते हैं कमाई और खर्चे के बारे में। इस फसल की कमाई के बारे में इतना कहूँगा कि तीन हज़ार रुपये क्विंटल भी बिकती है और सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार रुपये क्विंटल भी बिकती है तंबाकू, क्योंकि इसके पत्ते में और इसके पौधे में एक खासियत है। इसके पौधे की जड़ से लेकर पत्ते तक कुछ भी व्यर्थ नहीं जाता, हर चीज काम में आती है। जिस मैदान में इसे सुखाया जाता है वहां से भी पत्ते इकट्ठे करके बाद में जो ब-, बचा हुआ होता है वो सारा मटेरियल बिक जाता है। और जिस फैक्ट्री में इसको तैयार किया जाता है तंबाकू को, वहां पर भी जो मतलब, वेस्ट निकलता है वो भी काम आता है। अलग-अलग काम होते हैं इनके। तो आपको बता दूं इसके अंदर कमाई इस बात पर निर्भर करती है कि आपके पौधे की क्वालिटी क्या है, पौधे की पत्ती में कितनी निकोटीन की मात्रा है। जितनी अच्छी निकोटीन की मात्रा होगी उतना रेट बढ़ता जाएगा। और एक फैक्टर ये भी है जिसको माने ना माने लेकिन है वास्तविकता में कि इसके अंदर एरिया के हिसाब से भी फर्क पड़ता है। अब कर्नाटका की तरफ जो होती हैं वो ज़्यादातर सिगरेट बनाने के लिए जाती हैं और जो गुजरात में होती हैं वो ज़्यादातर ये आपकी तंबाकू और खैनी और चिलम वगैरह में लगाने के लिए चली जाती है। तो अलग-अलग एरिया के हिसाब से अलग-अलग तरीके से होती है। वैसे बिहार में ये काफ़ी अच्छी मात्रा में होती है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि तंबाकू के खेत में फायदा भी है, लेकिन इसकी जो फसल है वो सेंसिटिव भी बहुत है, उसकी संभाल आपको बहुत करनी होगी, इसमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो किसी विशेष जानकार से पूछने के बाद ही ये खेती कीजिएगा जो पहले से इस खेती को कर रहा हो। तो दोस्तों अंत में बात करते हैं उस सवाल की जो मैंने आपसे पूछना था। वो सवाल ये है कि क्या तंबाकू पर बैन लगना चाहिए या फिर तंबाकू की खेती होने देनी चाहिए? इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। इसी के साथ हमारे कैमरामैन का एक सवाल था कि क्या आप तंबाकू खाते हैं? इस सवाल का जवाब भी ज़रूर दीजिएगा। देखते रहिए ABC India, आपकी आवाज़ आपका विश्वास।